फ्रेंड्स, मेरा नाम है नीमा और मैं स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल पर। आज मैं आप लोगों के साथ एक ट्रिक शेयर करने वाली हूँ जिससे बच्चे टू का टेबल पढ़ते पढ़ते ट्वेल्व का टेबल लिख पाएंगे, थ्री का टेबल पढ़ते पढ़ते थर्टीन का टेबल लिख पाएंगे। कितना अच्छा है ना। देखिए क्या होता है ना, बच्चे टू से नाइन तक के टेबल तो याद कर लेते हैं, बट ट्वेल्व से नाइनटीन तक के टेबल उन्हें याद नहीं होते हैं। तो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि कैसे बच्चों को टू का टेबल याद कराकर हम ट्वेल्व का टेबल लिखना सिखा सकते हैं और थ्री का टेबल याद कराकर थर्टीन का टेबल लिखना सिखा सकते हैं। तो पूरा वीडियो को देखिएगा ताकि आपका एक भी स्टेप मिस ना हो और आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे। तो देखिए आपने करना क्या है, बेसिकली वन टू मैंने लिख दिया है ट्वेल्व, तो आपने टू का टेबल पढ़ना शुरू करना है। टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू थ्री ज़ा, टू फोर ज़ा एट। तो एट मैं यहाँ लिखूंगी, टू फोर ज़ा एट, क्योंकि टू फोर ज़ा है तो हम फोर आगे लिख देंगे। नेक्स्ट है टू फाइव ज़ा टेन। अब देखिए यहाँ पर सारे अभी तक वन डिजिट के थे, अब जैसे ही टेन होगा तो हम उसे साइड में लिख देंगे। और अब आपने क्या करना है, इसका जो ये जीरो है वो तो यहाँ पर आ जाएगा, और क्योंकि है टू फाइव ज़ा टेन तो हम क्या करेंगे, फाइव प्लस वन, ये जो वन है ये आगे वाले नंबर में ऐड हो जाएगा। I hope आप समझ गए होंगे। टू फाइव ज़ा टेन, तो टेन मैंने यहाँ पे लिखा है, जीरो आ गया यहाँ पे, और फाइव ज़ा है तो फाइव प्लस वन। इसी तरीके से आप देख लेते हैं, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो अब ये कैसे होगा, टू आ जाएगा यहाँ पे, और क्योंकि है टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व तो यहाँ पे हो जाएगा सिक्स प्लस वन, तो ये हो गया सेवन। तो आप देख सकते हैं कैसे मैं इजीली ट्वेल्व का टेबल लिख पा रही हूँ। अब आगे पढ़ते हैं, टू सेवन ज़ा क्या होता है, टू सेवन ज़ा, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, तो ये फोर आ जाएगा यहाँ पर, और क्योंकि है ये टू सेवन ज़ा तो हम करेंगे सेवन प्लस वन, तो ये हो जाएगा एट। नेक्स्ट है टू एट ज़ा सिक्सटीन, सिक्स यहाँ पे आ जाएगा और ये है एट, एट प्लस वन, तो यहाँ पर आ जाएगा नाइन। देखिए इजीली आप बिना किसी टेंशन के बच्चे को टू के टेबल से ट्वेल्व का टेबल बनाना सिखा सकते हैं। अब आएगा टू नाइन ज़ा एटीन, तो यहाँ पर आ जाएगा एट और नाइन प्लस वन, तो ये हो जाएगा टेन। नेक्स्ट है टू टेन ज़ा ट्वेंटी। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे आ जाएगा ज़ीरो और क्योंकि ये है टेन प्लस टू तो ये हो गया वन ट्वेंटी। देखिए, बातें करते करते मैंने आपको ट्वेल्व का टेबल बनाना सिखा भी दिया। और हमने कैसे सीखा ये? सिर्फ़ टू के टेबल से। बहुत ही इजीली आप बच्चे को इस तरीके से 19 तक के टेबल बनाना सिखा सकते हैं। हमने क्या करना है बेसिकली हमने टू का टेबल पढ़ते जाना है। टू वन ज़ा टू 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 ज़ा फोर। तो टू आगे आ गया, फोर यहाँ पे आ गया। तब तक कोई दिक्कत वाली बात नहीं है जब तक सिंगल नंबर चल रहा है, जैसे ही डबल हो जाएगा तो आपने क्या करना है, पीछे वाला नंबर यहाँ पे लिखना है और आगे वाला नंबर इसमें ऐड कर देना है। तो इस तरीके से पूरा ट्वेल्व का टेबल बन चुका है। तो चलिए अब मैं आपको इसी तरीके से थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन सबका टेबल बना के दिखा देती हूँ ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे। देखिए ये है थर्टीन का टेबल, थर्टीन वन ज़ा थर्टीन, थर्टीन टू ज़ा क्या होगा ट्वेंटी सिक्स। ये मैंने कैसे निकाला, थ्री टू ज़ा सिक्स और टू मैंने यहाँ लिख दिया। थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। अब जैसे ही ट्वेल्व आया मैंने ट्वेल्व साइड में लिख दिया, टू आ जाएगा यहाँ पे, और क्योंकि है थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व तो फोर प्लस वन, ये वन यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया तो ये हो गया फाइव। थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, तो फाइव तो आ गया यहाँ पे, और फाइव प्लस वन आ गया सिक्स। इस तरीके से आप देख सकते हैं बहुत ही इजीली आप पूरा थर्टीन का टेबल बना पाएंगे। ये हो गया है थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री सिक्स ज़ा एटीन। अब थ्री सिक्स ज़ा एटीन तो हर बच्चे को पता है, बट थर्टीन सिक्स ज़ा क्या होता है वो नहीं पता है, तो कोई दिक्कत नहीं है भाई। थर्टीन सिक्स ज़ा होता है सेवेंटी एट। ये मैंने कैसे निकाला, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, एट यहाँ पर आ गया, और क्योंकि है थ्री सिक्स ज़ा तो सिक्स में मैंने ऐड कर दिया है ये वाला नंबर, तो यहाँ पे आ गया सेवन। तो अब बच्चे को पता है कि भाई थर्टीन सिक्स ज़ा होता है सेवेंटी एट, थर्टीन सेवन ज़ा क्या होता है नाइन्टी वन, थ्री सेवन ज़ा होता है ट्वेंटी वन, तो वन आ गया है यहाँ पे। और आगे के नंबर में क्योंकि है थ्री सेवन ज़ा सेवन प्लस टू मैंने कर दिया है तो आ गया है नाइन। बेसिकली आपने क्या करना है, इसे आपने यहाँ लिखना है और ये टेंस के डिजिट है ना उसे आपने आगे वाले नंबर में ऐड कर देना है। बस आपने इतना ही करते जाना है और पूरा टेबल देखिए थर्टीन का टेबल हमारा बन के रेडी हो चुका है, ये देख सकते हैं आप। तो इसी तरीके से मैंने फोर्टीन का टेबल भी बना के रखा हुआ है, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व का टू यहाँ पे आ जाएगा, फोर थ्री ज़ा है तो थ्री प्लस वन ये हो गया है फोर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, तो सिक्स यहाँ पे आ गया है, फोर प्लस वन फाइव। तो इस तरीके से बच्चा पूरा टेबल बना सकता है नाइनटीन तक।
तो देख सकते हैं आप, इस तरीके से आप फोर का टेबल लिखते हुए सिंपली इसे यहाँ पर लिखेंगे और इस डिजिट को हम आगे वाले नंबर में ऐड कर देंगे। अब ये आगे वाला नंबर क्या है? फोर सिक्स ट्वेंटी फोर। तो सिक्स में मैंने ऐड किया है टू तो ये आ गया है एट्टी फोर। तो मतलब फोर्टीन सिक्स एट्टी फोर। इस तरीके से मैं पूरा फोर्टीन का टेबल बना लेती हूँ। देखिए, टू से नाइन तक के टेबल याद करने में बच्चों को ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है, बट ट्वेल्व से नाइनटीन तक के टेबल याद करने में बच्चों को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो अगर आप उन्हें इस तरीके की कोई ट्रिक सिखाते हैं ना, इससे बच्चा बड़ा इंटरेस्ट लेके कर पाता है और इससे उसका माइंड डेवलप भी होता है। मतलब ऐसा नहीं है कि इन ट्रिक से बच्चे का दिमागी विकास नहीं हो रहा है, इस तरीके की ट्रिक से बच्चे का बहुत ही अच्छा माइंड डेवलप होता है। अगर आप इस तरीके से सिखाएँगे तो धीरे धीरे जब बच्चा बनाने लगेगा ना खुद, तो वो खुद धीरे धीरे याद भी करने लगेगा। तो इस तरीके से आप बच्चे को ट्वेल्व से नाइनटीन तक का टेबल याद करवा सकते हैं। कई पेरेंट्स मुझे बोलते हैं, मैम टू से नाइन का टेबल कैसे याद कराएँ? देखिए, टू से नाइन का टेबल याद कराने के लिए मैं एक ट्रिक आपको बताती हूँ जो मैंने अपनी बेटी पे अप्लाई करी है। हर टेबल का आपने जब फाइव तक याद करवा देते हो ना, मतलब मान लीजिए आपके बच्चे को दो से पाँच तक के टेबल याद हो जाते हैं, तो उसके लिए थोड़ा आसान हो जाता है। सिक्स वन जा, सिक्स टू जा, सिक्स थ्री जा, सिक्स फोर जा, सिक्स फाइव जा। अब भाई बच्चे को हम क्या बोल सकते हैं, जैसे मेरी बेटी को जब टू से फाइव तक टेबल याद हुए थे ना, तो मैं उसे क्या बोलती थी कि बेटा सिक्स वन जा मत देखो, सिक्स वन जा सिक्स है, टू सिक्स जा क्या होता है वो बताओ, क्योंकि उसे टू से फाइव तक के टेबल आते हैं तो वो सिक्स टू जा ना पढ़ के टू सिक्स जा पढ़ती थी और उसे पता है ट्वेल्व। उसे थ्री का टेबल आता है तो वो थ्री सिक्स जा बोलती थी, उसे पता है एटीन। फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर। तो इससे क्या होता है, जब आपका बच्चा दो से पांच तक का टेबल पहले ही याद कर चुका है तो उससे क्या होता है, इससे फायदा ये होता है कि आपका बेटे को सिक्स का, सेवन का, एट का, नाइन का ये टेबल आधे आधे पहले से ही याद है, तो मतलब आपकी टेंशन हो गई है कम। थोड़ा सा हमें उन्हें रटवाना पड़ता है कि सिक्स सिक्स क्या होता है, सिक्स सेवन क्या होता है, और जैसे जैसे बच्चा सिक्स का टेबल याद करेगा तो उसकी सेवन का भी आधा टेबल याद हो जाएगा, क्योंकि उसे पता है सिक्स सेवन क्या होता है, तो वह यहाँ पे याद कर सकता है। तो आप क्या बोल सकते हैं उसे, इधर से इधर भी देखो और इधर से इधर भी देखो, क्योंकि जब इधर से इधर देखता है ना बच्चा तो वो जल्दी याद कर पाता है। जैसे फोर सिक्स जा, क्योंकि उसे फोर का टेबल याद है तो वो ये याद कर सकता है, पर क्योंकि उसे सिक्स का टेबल याद नहीं है तो जब वो बोलेगा सिक्स फोर जा तो उसे पता नहीं चलेगा, पर अगर वो बोलता है फोर सिक्स जा तो उसे पता चल जाएगा कि फोर सिक्स जा होता है ट्वेंटी फोर। तो ये होती है आसान ट्रिक बच्चों को दो से दस तक के टेबल याद कराने की।
और जो मैंने आज आप लोगों के साथ शेयर करी है, ये आसान ट्रिक होती है 12 से 19 तक के टेबल याद कराने की। 20 का टेबल तो भाई टू का टेबल लिखते हैं बच्चे और ज़ीरो ज़ीरो पीछे से लगा लेते हैं। तो आज मैंने आपके साथ शेयर करी है ट्रिक जो कि बच्चों के लिए बहुत यूजफुल होने वाली है दो से बीस तक के टेबल याद करने के लिए। मेरे चैनल पर बहुत सारी मैथ्स रिलेटेड ट्रिक्स हैं, अगर आप देखना चाहते हैं तो लिंक है उनका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं डिवीजन की भी बहुत सारी ट्रिक लेकर आऊँगी और बच्चों के एलसीएम और एचसीएम पे भी कई सारी ट्रिक्स लेकर आऊँगी। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो अगर आपके लिए थोड़ा सा भी यूजफुल रहा है तो आप इसे लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। मेरे चैनल पर नए हैं तो मुझे कमेंट करके बताएँगे ज़रूर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। Thank you, thanks for watching.